दोस्तों आपने बिसकुपड़ा के बारे में सुनाई होगा जब कोई बिसकुपड़ा का नाम लेता है तो हमारे जहन में बहुत भ्यानक या बहुत ज्यादा जहरी ले जानवर का ख्याल आता है क्योंकि गाओं में द्यहतू में लोगों का मानना है कि जो साप होता है अगर वो बीश्वा अंड़ा देता है यहांगा बहुत भ्यानक होता है याने कि अगर किसी को काट ले तो भैक्ति की मृत हो जाती है यह जो है कि लोगों का मानना है लेकिन दोस्तों यह बिल्कुल अन्दविस्वास है इस अन्दविस्वास के चक्कर में हम इस प्रयाबरर प्रारी के दूस्मन बन गये हैं और वहां दिन दूर ही जब यह का नाम पर सुनाई ही होगा जिसका साइंटिफिक नेम होता है मौनिटर लिजाड जो बिल्कुल छिपली के समान थोड़ी बरी पर जाती होती है राइट और यह जो आपका गो है इसी के सरेणी में डानासोर भी आया करते थे यानि कि डानासोर थे इससे बड़े साइज की ह करने साल पहले तो जो होता है संका डेटा के सरस्रिप वर्ग में आता है और जिसमें छिपकली साप यानि की रेंग के चलने वाले जितने भी जीव हैं उसी स्रेणी में यह पीयाता यह बी रेंग के ही चलता है अब वो यह जो होते हैं इनका इन कावास होता है इस्पिसल तरीके से पानी में भी पायजा सकते हैं राइट ठरातल भी है भी आपको देखने और पेड़ों करो है ये गिलहरी को खाते हैं यह जाप मिली घरू खाते हैं यह य् об जो मादा गो है वह 15 से 20 सफेद रंग के अंडे देती है उस अंडे से जो बच्चे निकलते हैं बेहद चट के लिए रंग के निकलते हैं और उनके सरीर पर सफेद सफेद भिंदिया पाई जाती हैं तो यहां जो जीव है यानि कि जो बच्चे हैं वे बिल्कुल गोह से अलग दिखते हैं अब लोग इसी बच्चे को भिस कोपड़ा माल लेते हैं यानि कि जो गोह होती है न वहां अपने भी अंडे खा जाती है अगर कोई अंडे से अगर बच्चा नहीं निकला है कोई अंडा कमजूर है उसे खा जाएगी फिस कंडिशन में गोह के साथ यह बच्च नहीं है यहां जीव आपका जो है की स्पिसल तरीके से गोह का बच्चा है जो गोह से अलग दिखता है जब वह बड़ा होगा तो बिल्कुल गोह की तरह हो जाएगा राइट इस शेकर में लोग इस जो एक प्रवर प्रारी गोह के बच्चे को मार देते हैं यह कोई बिसकुप्रा ऐसा कोई जीव नहीं होता है आप अपने दिमाग से अंधिविस्वास को निकालिए आप साइंस तरीके से समझे लोगों के कहने पे कहें पे बिस्वास ना किजिए आप ठिंकिंग किजिए और जो है कि आप साइंस के नजरिये से समझे तो आपको पता अगला होती है नहीं कि अगर हो सकता है कि कहीं उसके मुँग के अंदर जोलार है उसमे कुछ बैक्τεरिया हो अगर वह जवड़े से कारती है कहीं तो वहां पर घाव बन जाएगा तो बैक्टरिया कि चलती वहां पर घाव थोड़ा ज्यादा दिन तक रह सकता है दर्ध हो सकता है लेकिन गुओ के काटने से या बिसकुपडा के काटने से किसी की मृत नहीं होती यह बिल्कुल अंद वि रिजबल बीडियोस को देखने के लिए שאigns बाई लोजी भाई मिरा सर्क को सिस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करें ताकि और लोग को पता चले कि भीछ पड़ा जूजिव है वह है क्या और इस प्रयावरण पड़ कि लोग डुसमा ना वने राइट ठीक है दोस्तों आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद